अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो thanks पर जरूर क्लिक करें और अपना प्यार भेजिए।
अरे आपका भाई, क्या बात है, बहुत चिंतित लग रही है।
कैलाश बेटा,
तू कब आया?
माँ, आपकी बहू सुधा।
माँ, चरण स्पर्श।
बहू को अपने कमरे में ले जा, मैं जलपान भिजवाती हूँ।
अब, अब, सावित्री, बहू बहुत सुशील, सुशिक्षित और उच्च खानदान से है। अब स, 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 सुन तो सावित्री, सुन तो सा, सावित्री।
आपने बुलाया माँ? क्या देख रही हैं?
देख रही हूँ ये हाथों की लकीरें भी अजीब हैं, मुट्ठी में तो हैं मगर काबू में नहीं।
माँ, मैं जानता हूं कि आप मुझसे बहुत नाराज हैं, मगर उबलते पानी में अपना ही चेहरा नजर नहीं आता। मैंने जो भी किया, आप शांत दिमाग से एक बारी।
मैं शांत हूँ, बहुत शांत हूँ बेटा। अब बिल्कुल शांत तो एक मृत व्यक्ति ही हो सकता है।
माँ, मैं आपकी बहुत श्रद्धा करता हूं।
श्रद्धा का श्राद्ध तो तूने उसी दिन कर दिया था जिस दिन तूने इस गांव में ना रहने का फैसला किया था। खैर, अब उन बातों का क्या लाभ।
माँ, मैं
कैलाश, ये घर परिवार है ना बेटा, ये अपने पुरखों के बनाए मान मर्यादा, परंपरा और संस्कारों का एक पवित्र मंदिर है। तूने इन सब की अवहेलना करके इस मंदिर को खंडित कर दिया।
तू अपनी मर्जी की जिंदगी जीना चाहता है ना? अच्छी बात है, पूरा हक है तुझे। तो बेटा, अब तू ना अपनी मर्जी की, अपनी खुशी की एक अलग दुनिया बना, पर उसके लिए तुझे ना अपने वंश, अपने पुरखों की विरासत से हमेशा के लिए संबंध तोड़ना पड़ेगा।
माँ सुनिए तो सही मैं क्या कह रहा हूँ।
दुल्हन को बुला लो।
माँ जी, माँ जी हम समझ सकते हैं कि आपको कितना दुख हुआ है, लेकिन हमने।
ये गहने मैंने अपनी बहू के लिए संजो कर रखे थे।
माँ,
ये कागजात हैं जमीन के। तू शहर में रहता है, जरूरत पड़ सकती है। खूब तरक्की कर, मेरा आशीर्वाद तेरे साथ है।
माँ अगर आप ऐसा करेंगी तो मैं कभी लौट कर नहीं आऊंगा।
ईश्वर तुझे ऐसा करने की शक्ति दे बेटा।
पढ़ लिख कर अगर मैंने शहर में नौकरी कर ली तो क्या गलत किया? अपनी पसंद की लड़की से अगर शादी कर ली तो क्या इतना बड़ा पाप किया? बोलिए दिवाकर जी।
सही गलत बताने वाला मैं कौन होता हूं कैलाश बाबू, मगर मुझे लगता है माताजी मान गई होती अगर आपने कोशिश की होती।
हूं तो उन्हीं का खून, जैसी वो जिद्दी वैसा मैं जिद्दी।
आपने देखा?
देखा देखा, दाढ़ी छुपा रहा है।
क्या हुआ भाई साहब?
वो काली चादर वाला मुसलमान है।
कुछ तो गड़बड़ है, छुप के क्यों बैठा है ये?
हो सकता है इसके कुछ साथी और छिपकर बैठे हो डिब्बे में।
ये सारे ऐसे ही हमला करते हैं, एकदम अचानक और पूरी तैयारी से हमला करते हैं ये।
तो तो क्या किया जाए?
अरे पूछो इससे।
हम?
हाँ,
वो कहीं हमला कर दिया तो उसने हथियार रखे हुआ तो?
डिब्बे में ज्यादातर हिंदू हैं, देख लेंगे साले को।
ऐसा करते हैं, सब मिलकर पूछते हैं।
ठीक है, आओ
आओ।
ए, उठ।
उठ अबे मुंह क्यों छुपाए? अबे मुंह छुपा के बैठा है। दरवाजे तक लेके आओ, दरवाजे तक लेके आओ इसको। पूछो पूछो इसको।
नाम क्या तेरा?
ओ, ए, झोले में क्या छुपा रखा है? निकाल निकाल सामान बाहर।
भाई साहब, क्या हो रहा है उधर?
एक मुसलमान छुपा बैठा था, वही पकड़ा गया है।
रखिए अंदर, चौबे जी इसको अंदर रखिए, खून खराबा करवाएंगे क्या?
ए, झोला रखो उसका, तलाशी लो उसकी।
छोड़ो,
पकड़ो, खींचो।
आप कहाँ जा रहे हैं?
अरे देख क्या आता हूँ ना, क्या हो रहा है।
लेकिन सुनिए सुनिए।
अरे भैया, अरे भैया हमने
छोड़िए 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 अरे छोड़िए।
देखिए ये मुसलमान है।
अरे मुसलमान है तो क्या जान से मार दोगे? हैं? कुछ किया इन्होंने? अरे बैठिए आप।
कुछ करने के लिए तो यहाँ बैठा है इतनी देर से।
बदल के बैठा है।
अरे एक मिनट, आप खामोश रहिए। आप देख क्या रहे हैं? उठाओ इसे, बाहर फेंको।
हाँ सही कह रहे हैं, उठाओ इसको, पकड़ो इसको।
उठाओ,
हम हिंदू हैं भैया, हिंदू हैं।
झूठ बोल रहा है भाई साहब।
नहीं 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 भैया, ठंडक लग रही थी इसलिए मुंह ढाक लिया था भैया। बहुत दिन से समय नहीं मिला इसलिए दाढ़ी बढ़ गई। ये देखो भैया, ये, ये मौली बाबा का ताबीज है भैया।
अरे झूठ बोल रहा है तू।
झूठ बोल रहा है।
सबूत क्या है? हुँ? क्या सबूत है कि तू हिंदू है?
सबूत ला, सबूत ला।
हाँ, सबूत।
रुकिए रुकिए भाई साहब, आप कुछ दिखा दीजिए इन लोगों को।
ए, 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 एक मिनट एक मिनट भैया, एक मिनट।
बता।
निकाल रहे निकाल रहे।
अरे क्या ढूंढ रहा है ये? देखो जरा
क्या निकाल रहा है हथियार।
तो रुको।
हनुमान चालीसा, ये तो कोई भी खरीद लेगा।
हनुमान चालीसा
हम भैया इसका रोज पाठ करते हैं भैया।
अरे हनुमान चालीसा रखने से कोई हिंदू थोड़ी हो जाता है।
कोई भी खरीद सकता है।
हाँ?
अरे कैलाश बाबू, भाई साहब एक मिनट एक मिनट। भाई साहब आप अगर हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं तो आपको कंठस्थ भी होगी, आप सुना दीजिए।
सुनाओ।
हाँ सुना, सुना अभी सबके सामने, नहीं तो फेंक देंगे बाहर तुझे अभी। सुनाओ जल्दी।
सुना रहे हैं सुना रहे हैं भाई साहब, डरिए मत, सुना दीजिए।
जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीस तिहु लोक उजागर, रामदूत अतुलित बलधामा, अंजनी पुत्र पवन सुत नामा, महावीर विक्रम बजरंगी।
बस भाई साहब बस।
कुमति निवार सुमति के संगी।
बस अब तो आप सभी को यकीन हो गया ना ये हिंदू है।
बैठिए। मुसलमान होते तो आप सब इनको मार ही डालते, फिर क्या कहते, मुसलमान हत्यारे हैं। आप भी चुप बैठी रही।
अरे हम भी तो डर गए थे।
आप जैसे डरपोक लोगों की वजह से दंगे भड़कते हैं। शर्म आनी चाहिए आप सबको। आइए कैलाश बाबू। अरे बैठिए बैठिए, कुछ नहीं हुआ, हिंदू ही था, लोगों को गलतफहमी हो गई थी बस। बिटिया डर गई थी? अरे डरो मत, मुझे एक बार गुड़िया दो, मैं खेलूंगा। नहीं? <laughs> अच्छा, गुड़िया का नाम क्या है?
मेरी गुड़िया का नाम है चुनिया।
चुनिया, वाह वाह, बहुत अच्छा नाम है, बहुत बढ़िया, बहुत खूबसूरत। चौबे जी, हद हो गई, पंडित जी होके इतने डरपोक, मुसलमान का नाम सुनते चाकू निकाल लिए, बेचारी बच्ची कितनी डर गई।
हम घबरा गए थे, क्या भरोसा कब क्या हो जाए।
सही कह रहे हैं, सांप्रदायिकता की आग में लोग तो मरते ही हैं, मगर सबसे बड़ी चीज जो मर जाती है वो है विश्वास। आदमी का आदमी से विश्वास ही खत्म हो जाता है।
दिवाकर जी, जरा ये भी सोचिए कि ये घृणा और ये अविश्वास का माहौल क्यों बन रहा है? हुँ?
क्यों?
इसका कारण है ये मुसलमान। एक तो हमारे देश के दो टुकड़े कर दिए, ऊपर से आपके महात्मा जी की वजह से हमारे घर में घुस के बैठे हैं ये लोग।
देश का बंटवारा हिंदू और मुस्लिम कट्टरवाद का जहर घोलने वाले नेताओं ने करवाया है कैलाश बाबू। एक तरफ मुस्लिम लीग तो दूसरी तरफ हिंदू महासभा की सोच, ऊपर से इनको बढ़ावा देने वाले अंग्रेज।
तो शुरुआत तो मुसलमानों ने की थी ना। लाहौर के उन्नीस सौ चालीस के मुस्लिम लीग सम्मेलन में जिन्ना साहब ने स्पष्ट शब्दों में बोला है कि मुझे दो राष्ट्र चाहिए।
उन्नीस सौ चालीस से भी पहले उन्नीस सौ सैंतीस में इलाहाबाद में हिंदू महासभा के सम्मेलन में वीर जी ने कहा था कि भारत एक नहीं दो राष्ट्र हैं, हिंदू राष्ट्र और मुस्लिम राष्ट्र। ऐसे ही अलगाववादी नफरत फैलाने वाली सोच जिम्मेदार है बंटवारे की।
अब तो मुसलमानों को अपनी जन्नत मिल गई ना, अब चले जाएं अपने पाकिस्तान। हिंदुस्तान हिंदुओं का है, तो फिर क्यों आपके mahatma gandhi उन्हें यहां रोके हुए हैं? अगर हम सब एक धर्म के लोग यहां होते ना, तो क्या यह भयानक रक्तपात हो रहा होता?
अरे कैलाश बाबू, विदेशियों के आने से पहले सब हिंदू राजा होते थे, तो क्या सब प्यार से रहते थे? अरे सब आपस में लड़ते मरते रहते थे। अरे कौरव पांडव तो भाई थे, फिर इतनी भयानक महाभारत क्यों हो गई? बाबर, इब्राहिम लोदी, हुमायूं, शेरशाह सूरी, जलालुद्दीन, अलाउद्दीन खिलजी तो चाचा भतीजा थे, फिर भतीजे ने चाचा को खंजर क्यों मारा? सब मुसलमान ही तो थे, तो क्या रह पाए प्यार से? विश्व युद्ध में एक दूसरे के खून के प्यासे हो रहे लोग ज्यादातर क्रिश्चियनी थे।
इतिहास गवाह है कैलाश बाबू, कोई भी धर्म अपने मानने वाले को लड़ने मरने से नहीं रोक पाया।
सही कह रहे हैं आप।
मुसलमान नहीं होंगे तो कोई और मुद्दा बन जाएगा। अमीरी गरीबी, जात पात, भाषा, क्षेत्र, नफरत फैलाने वाले नफरत फैलाते रहेंगे और उससे भड़की आग में अपने स्वार्थ की रोटी सेकते रहेंगे।
बहुत बढ़िया बोल रहे हैं दिवाकर बाबू, बोलते रहिए।
दोस्त, मैंने तो सुना था सच बहुत कड़वा होता है।
ये मीठा लग रहा है, बोलिए।
कुछ नहीं मेरे दोस्त, इसलिए मुझे लगता है कि बापू का रास्ता ही सही रास्ता है। प्यार का, अहिंसा का, सहिष्णुता का। अरे प्रेम से सींचो तो एक बेजान बीज भी बड़ा पेड़ बन जाता है, फल फूल देने लगता है। नफरत की एक नजर, एक कठोर शब्द माँ बेटे तक का रिश्ता भी खत्म कर देता है। ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा कि धार्मिक कट्टरता पर बने पाकिस्तान का हश्र क्या होगा और सारे मजहबों को मानने वाला हमारा धर्मनिरपेक्ष देश कहां तक पहुंचेगा। ईश्वर से मैं यही दुआ करता हूं कि सब बापू की विचारधारा को याद रखें।
चलो चलो जल्दी करो, इसे पहन लो।
ओहो, सासाराम, चलिए चलिए हम मदद करते हैं।
हाँ हाँ चलिए हम मदद करते हैं। हाँ
आप लोग चलिए, सामान हम लाते हैं। जाइए आप जाइए।
चल बेटा।
गुड़िया चलिए बेटा चलिए।
लाइए मुझे दे दीजिए, मैं लेता हूँ।
ये लीजिए।
धन्यवाद भाई साहब।
लाइए मुझे दीजिए।
भाई सासाराम आ गया है, पानी वानी ले लो, अगले स्टेशन पर पानी वानी नहीं मिलने वाला।
आओ
यहाँ रख दे, आप जाइए, मैं मैं यहाँ देखती हूँ।
ये लीजिए।
ये लीजिए।
मेरी गुड़िया,
अरे ये पानी का लोटा
मेरी चुनिया।
देख लीजिए सारा सामान।
हाँ
जी भाई साहब।
अच्छा नमस्ते।
अच्छा बाबूजी नमस्कार।
हाँ हाँ, अरे कोई गिर गया।
अरे देखो कोई गिर गया जी, बचाओ उसको, बचाओ।
अरे अरे बच्ची गिर गई,
चार पाँच छः, एक और था ना?
नहीं नहीं छह ही थे।
अरे देखो भैया, बच्चे देखो बच्ची गिर गई। अरे निकालो भैया, कोई निकालो जल्दी। अरे देखो भैया बच्ची गिर गई नीचे।
मुन्नी कहाँ है? क्या हुआ?
हटो भाई, भाई साहब
हटो। मुन्नी
परेशान मत हो।
अरे
रो मत, रो मत।
आओ आओ आराम से आराम से, गाड़ी चले।
मुन्नी
इन्हें भी खींचो।
तू ठीक है ना? चोट तो नहीं लगी ना?
अरे जल्दी।
धन्यवाद भाई साहब, धन्यवाद।
धन्यवाद तो बहुत छोटा शब्द है, पता नहीं कैसे आपका शुक्रिया अदा करूं मैं।
क्या पंडित जी, आपको तो हम लोग डरपोक समझ रहे थे, आप तो बड़े बहादुर निकले।
तू तू ठीक है ना बिटिया? हाँ, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि तू।
चलो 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 सब लोग, रेल चलने वाली है, चलो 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 चलो
चलो चलो चलो चलो चलो। अरे अरे जल्दी चलो, रेल छूट जाएगी।
बिटिया, हम्म, नमस्ते।
काका, आप पूरी रास्ते मेरी चुनिया मांग रहे थे ना, ले लो।
मेरी चुनिया को ध्यान से रखना, रख लो, लो।
वो मुसलमान था।
वो डरा हुआ इंसान था, हम सब हिंदू थे, इसीलिए वो झूठ बोला, मगर बहुत बड़ी सीख देके गया। अपना ख्याल रखना।